हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका अपने चैनल englishagenda में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही यूज़फुल टॉपिक। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं parents teacher meeting conversation के बारे में। जैसे ही बच्चों के टेस्ट या एग्ज़ाम ख़त्म होते हैं, बारी आती है रिज़ल्ट अनाउंस करने की, यानी Ptm की, तो हमारी घबराहट बढ़ जाती है कि स्कूल जाना है, इंग्लिश में टीचर से कैसे बात करेंगे, इंग्लिश में कैसे बोलेंगे, क्या पूछेंगे। तो डोंट वरी, अब आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप Ptm के नाम से बिल्कुल नहीं घबराएंगे। ये वीडियो पेरेंट्स और टीचर दोनों के लिए बहुत ही यूज़फुल है, क्योंकि इसमें हमने वो सारी बातें इंक्लूड की है जो कि हम एक parents teacher meeting में करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं parents teacher meeting conversation. तो चलिए शुरू करते हैं आज की कन्वर्सेशन। अगर मदर फादर दोनों साथ जा रहे हैं स्कूल में तो आप बोलेंगे, सुप्रभात मैडम, हम अर्जुन के माता-पिता हैं। Good morning ma'am, we are Arjun's parents. Teacher, सुप्रभात, कृपया बैठिए। Good morning, please be seated. और अगर आप अकेले जा रहे हैं तो आप बोलेंगे, सुप्रभात मैडम, मैं राधिका, अर्जुन की mummy. Good morning ma'am, I am Radhika, Arjun's mother. और अगर फादर जा रहे हैं तो आप बोल सकते हैं जैसे, good morning ma'am, I am Rahul, Arjun's father. Teacher, सुप्रभात, कृपया बैठिए। Good morning, please have a seat. और कई बार ऐसा होता है कि Ptm के अलावा भी हमें जाना पड़ता है। कई बार बच्चे हैं, कोई शरारत कर देते हैं या ठीक से नहीं पढ़ रहे होते हैं तो टीचर हमें बुलाती है, तो उस टाइम हम कैसे बोलेंगे, हेलो मैम, अर्जुन ने मुझे बताया कि आप मुझसे मिलना चाहती है। Hello ma'am, Arjun told me that you wanted to see me. जी हाँ, कृपया बैठिए। Yes, please sit down. तो चलिए हम अब फिर से बात करते हैं हमारे parents teacher meeting के बारे में। तो जब हम जाते हैं तो सबसे पहले हम एक दूसरे के हाल चाल पूछते हैं। तो हम पूछेंगे कि मैम आप कैसी है, how are you ma'am. Teacher, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं, I am fine and how are you. तो आप बोल सकते हैं I am also fine ma'am. फिर हम सबसे पहले बात करते हैं बच्चे के पढ़ाई के बारे में। तो हम पूछेंगे, मेरा बेटा पढ़ाई में कैसा कर रहा है, how is my son doing in his studies. Teacher, वह पढ़ाई में बहुत अच्छा है और अन्य गतिविधियों में भी बहुत सक्रिय है। He is very good in his studies and he is very active in other activities.
यूनिट टेस्ट में उसका प्रदर्शन कैसा है? How is his performance in unit test? या फिर हाफ ईयरली, जिस भी टाइम आप जा रहे हो, यूनिट टेस्ट हो या एग्ज़ाम हो या फिर एनुअल एग्ज़ाम हो, तो आप उसका नाम ले सकते हैं। टीचर, वह पढ़ाई में बहुत अच्छा कर रहा है पर वह बहुत बातूनी है। He is doing very well in studies but he is very talkative. Class में उसका व्यवहार कैसा है? How is he doing in class? Teacher, वह अच्छा व्यवहार करता है और अनुशासित है। He is well mannered and disciplined. तो ये तो बात हुई सिर्फ हमारी तारीफ़ की, लेकिन साथ में तारीफ़ के साथ में हमें बच्चों की कुछ जो शिकायतें हैं वो भी पेरेंट्स से करनी होती है। तो चलिए देखते हैं कि वो शिकायतें हम पेरेंट्स से कैसे करेंगे। वह पढ़ाई में बहुत अच्छा है पर इस बार उसके बहुत कम नंबर आए हैं, क्या वजह है? He is very good in studies but this time he got less marks, what is the reason? Parents, हाँ, एग्ज़ाम के दौरान उसकी तबीयत ठीक नहीं थी। Yes, he was unwell during the examination. वह मुश्किल से पास हुआ है। He has barely got pass marks. Parents, वह पढ़ाई में दिलचस्पी ही नहीं लेता। He doesn't take interest in studies. Teacher, वह इंग्लिश और हिंदी में कमज़ोर है। He is weak in English and maths. Parents, हाँ वास्तव में मैं भी उसके इंग्लिश और मैथ के प्रदर्शन को लेकर चिंतित हूँ। Yes, actually I am quite worried about his performance in maths and English. Teacher, वह पढ़ाई में अच्छा है पर क्लास में उसका व्यवहार अच्छा नहीं है। He is good in studies but his behave in class is not good. Parents, क्या हुआ, क्या किया उसने? What happened, what did he do? फिर कई बच्चे होते हैं जो शैतान होते हैं, एक दूसरे को मारते पीटते हैं, तो उनकी शिकायत हम कैसे करेंगे? टीचर, कभी-कभी छात्र शिकायत करते हैं कि उसने उन्हें पीटा। Sometime students complain that he beat them. Parents, ma'am मुझे माफ़ कीजिए, मैं निश्चित रूप से इस मामले को देखूंगी। I am sorry ma'am, I will surely look into this matter. Teacher, मैं बहुत निराश हूँ कि वह इस तरह का व्यवहार कर रहा है। I am very disappointed that he is behaving like this. Parents, मुझे माफ़ करें और कृपया मेरे बच्चे के गलत व्यवहार के लिए मेरी क्षमा याचना स्वीकार करें। I am sorry, please accept my apologies for the misbehave of my son.
कई बार कई बच्चे होते हैं जो बहुत धीरे लिखते हैं, उनकी हैंडराइटिंग बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती, तो उसके लिए हम कैसे बोलेंगे? टीचर, वह बहुत धीरे लिखता है और कई बार तो अपना क्लास वर्क भी टाइम पर ख़त्म नहीं कर पाता है। His writing speed is very slow. Sometime he doesn't finish his class work on time. Parents, हम उसकी लिखावट पर विशेष रूप से ध्यान देंगे। Sure, we will focus on him specially his writing work. कई बार पेरेंट्स है वो खुद चला के पूछते हैं कि हमारा बच्चा कैसा कर रहा है, पढ़ाई में कैसा है, तो उसको कैसे पूछेंगे? वह पढ़ने लिखने में कैसा है? How is he in reading and writing. Teacher, वह मौखिक में बहुत अच्छा है पर उसकी लिखावट बहुत गंदी है। He is very good in oral part but his handwriting is very messy. Parents, उसकी लिखावट सुधारने के लिए मुझे कुछ सुझाव दीजिए। Give me some suggestion how I can improve his handwriting. Teacher, बस उसे थोड़ी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। He just need more practice. अब कई बच्चे होते हैं जो अपनी नोटबुक है वो उनके पेज कहीं कहीं से फाड़ देते हैं, उनका कवर फाड़ देते हैं या उस पर कुछ भी ड्राइंग बना देते हैं, तो हमें उनकी कंप्लेंट है जो करनी होती है। तो देखिए कैसे करेंगे। वह अपनी नोटबुक को भी ठीक से नहीं रखता है। He doesn't keep his notebooks properly. Parents, मेरी जानकारी में लाने के लिए धन्यवाद, मैं इस बारे में इसकी मम्मी को बताऊंगा। Thanks for bringing it to my notice. I will tell his mother about it. अब कई बार ऐसा होता है कि पेरेंट्स हमें आके शिकायत करते हैं कि बच्चे को सब कुछ याद था लेकिन फिर भी उसके मार्क्स है वो अच्छे नहीं आए हैं, क्यों? तो देखिए कैसे बोलना है इसको। इस एग्ज़ाम में उसके साइंस में भी अच्छे नंबर नहीं आए हैं, क्या वजह है? His marks is not good in science in this exam, what is the reason? Teacher, आप इसके विषय अध्यापक से इस बारे में बात कर सकते हैं। You can talk to his subject teacher also. फिर हम नॉर्मली जब तक उनका सब्जेक्ट टीचर आता है तब तक हम पूछ सकते हैं, जैसे वह दूसरे विषय में कैसा है? How is he in other subject? Parents, वह सभी विषय में अच्छा है और वह सभी विषय में अच्छे अंक लाता है। He is good in all subject and he gets good marks in all subject. फिर जैसे उनकी सब्जेक्ट टीचर आती है साइंस की, तो हमें उनसे पूछना होता है, जैसे वह विज्ञान में सब कुछ जानता है फिर उसे कम अंक क्यों मिले? He knows everything in science, then why he got less marks? Teacher, वह मौखिक पाठ में बहुत अच्छा है पर वह लिखावट में बहुत गलतियाँ करता है।
He is very good in oral part but he makes a lot of mistakes in written part.
इन दिनों वह अपना होमवर्क भी नहीं कर रहा है। उसे घर पर कौन पढ़ाता है? He is not doing his homework in this days. Who teaches him at home? उसकी मम्मी ही उसे पढ़ाती है, पर कुछ दिनों से उनकी तबीयत ठीक नहीं है। His mother teaches him at home but she is not well since few days. Teacher, अगर उसकी मम्मी की तबीयत ठीक नहीं है तो आप भी उसे घर पर पढ़ा सकते हैं। You can also teach him at home if his mother is not well. Parents, पक्का मैम, मैं आपको फिर कभी शिकायत करने का मौका नहीं दूंगा। Sure ma'am, I will never give you a chance to complain again. अब कई बारी कई पेरेंट्स की शिकायत होती है, जैसे पेरेंट्स, वह अपना लंच वैसा का वैसा वापस ले आता है। He always bring his lunch box back as it is. Teacher, मैं लंच ब्रेक में इनकी क्लास में जाऊंगी और मैं खुद चेक करूंगी, आप चिंता मत कीजिए। You don't worry, I will go in his class in lunch break and I will check it personally. I I के साथ हम शैल यूज़ करते हैं, लेकिन ऐसे सेंटेंसेस जिसमें हम प्रॉमिस कर रहे हो, दृढ़ संकल्प, धमकी या फिर पक्का इरादा हो, तो ऐसे सेंटेंस में हम आई के साथ विल का यूज़ करेंगे। या फिर आप ऐसे भी कह सकते हैं, मैं यह सुनिश्चित करूंगी कि यह फिर कभी ना हो। I will make sure that it never happened again. Parents, आपका बहुत बहुत धन्यवाद ma'am. Thank you so much ma'am. और कई बारी हमें ये भी शिकायत करनी होती है, कई बच्चे होते हैं जो अपने लंच बॉक्स में है नॉन वेज फूड ले आते हैं या फिर जंक फूड ले आते हैं, तो उनकी कंप्लेंट भी हमें करनी होती है। तो देखिए कैसे करेंगे। कृपया मैम उसके लंच बॉक्स में नॉन वेज और जंक फूड ना भेजें। Please ma'am don't send non veg and junk food in his lunch box. Parents, okay ma'am, मैं ध्यान रखूँगी। Okay ma'am, I will keep it in my mind. Teacher, क्या उसकी नज़र कमज़ोर है? Does he has weak eye sight? Parents, मुझे नहीं पता लेकिन यह हो सकता है। I don't know but it may be. Teacher, मैंने देखा है कि वह ब्लैक बोर्ड पर लिखा ठीक से पढ़ने में असमर्थ है। आपको एक बार डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। I have noticed that he is unable to read the black board properly. Once you should consult with a doctor. Parents, ज़रूर मैम, आप सही कह रहे हैं। Sure ma'am, you are right. या कई बारी कई बच्चे होते हैं जो अक्सर सर दर्द की शिकायत करते हैं कि मैम मेरे सर में दर्द हो रहा है। कई बच्चे होते हैं जो रोज़ पेट दर्द की शिकायत करते हैं, तो उनके लिए हम कैसे बोलेंगे?
मेरे ख्याल से उसकी सेहत कमज़ोर है। वह कई बार सर दर्द की शिकायत करता है। I think he is quite weak physically. He also complained for a headache very often. जी हाँ मैम। Yes ma'am. वह बहुत कमज़ोर है और ठीक से शब्दों को भी नहीं पहचान पाता है। He is very weak and he can't recognise word properly. Parents, क्या उसको अतिरिक्त सहायता की आवश्यकता है? Does he need extra help like tuitions? Rahul पिछले दो हफ्ते से स्कूल नहीं आ रहा है, क्या वह ठीक है? Rahul has not been coming to school since last two weeks. Is he okay? Parents, नहीं मैम, उसकी तबीयत ठीक नहीं है। No ma'am, he is not well. वह हमेशा उदास दिखाई देता है। जब मैं उससे पूछती हूँ वह जवाब ही नहीं देता है। He always look sad when I ask him he doesn't answer. Parents, वह थोड़ा शर्मीला है। He is little bit shy. कृपया मैम आप मुझे अपने नंबर दे सकती हैं ताकि मैं इसके प्रोग्रेस के बारे में आपसे पूछ सकूं। Please ma'am, can you give me your number so I can ask you about his progress. Teacher, जी हाँ, मुझे स्कूल टाइम के बाद में आप कॉल कर सकते हैं। Sure, you can call me after school time. यह मैथ्स में बहुत कमज़ोर है, हम इसके लिए क्या कर सकते हैं? He is very weak in maths, so what we can do for it? Teacher, वह हमारी एक्स्ट्रा क्लासेस ज्वाइन कर सकता है। He can join our extra classes. Parents, क्या आप इसकी सीट चेंज कर सकते हैं? Can you change his seat? Teacher, क्या कोई समस्या है? Is there any problem? यानी कोई बच्चा परेशान कर रहा है या ठीक से दिखाई नहीं दे रहा है, क्या प्रॉब्लम है, किस वजह से आप सीट चेंज कराना चाहते हैं? टीचर, जब मैं पढ़ाती हूँ वह क्लास में ध्यान ही नहीं देता है। He doesn't pay attention in class when I teach. Parents, इसी वजह से ही तो ये पढ़ाई में कमज़ोर है। That is the main reason he is weak in studies. वह नियमित रूप से स्कूल क्यों नहीं आ रहा है? Why he is not coming school regularly? Parents, इन दिनों उसकी तबीयत ठीक नहीं है। His health is down in these days. Parents, क्या आप मुझे एक इंग्लिश टीचर बता सकते हैं जो इसे ट्यूशन दे? Can you suggest me a English teacher who can give him tuition? Teacher, ठीक है, मैं आपको जल्दी ही बताती हूँ। Okay, I will tell you soon. Parents, इसकी वार्षिक परीक्षा कब से है? When does his annual examination begin? इसके एग्ज़ाम अप्रैल माह के अंत में शुरू होंगे। His examination will start in the end of April.
वह अच्छी तरह से मन लगाकर पढ़ता है। He takes keen interest in his studies. Teacher, जैसा हम परिश्रम करेंगे वैसा ही हमें फल मिलेगा। Our reward will depend on our labour. आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कृपया मुझे इसकी प्रगति के बारे में सूचित करते रहें। Thank you so much ma'am, please keep me informed about his progress. Teacher, जी हाँ बिल्कुल। Yes of course. फिर लास्ट में आप बोल सकते हैं धन्यवाद मैम, आपसे मिलकर अच्छा लगा। Thank you so much ma'am, nice to meet you. तो ये थी हमारी Ptm related conversation. I hope आपके लिए हेल्पफुल होगी and thank you so much guys कि आप लोगों ने मेरे वीडियोस को पसंद किया, मेरे चैनल को सपोर्ट किया। और आपको जिस भी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो चाहिए प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। एज सुन एज पॉसिबल मैं बनाने की कोशिश करूँगी। And thank you so much again. चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।